प्रिय छात्र, EDUCATION POINT BHG में आपका स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में प्रश्नावली 1.3 का पहला प्रश्न सीखेंगे। यह प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वीवीआई है, यानी बोर्ड एग्जाम में यह प्रश्न प्रति वर्ष पूछा जाता है। हो सकता है यही प्रश्न पूछ दे, या यहाँ पर जो रूट पाँच है, रूट पाँच के जगह पर यह जो फाइव के जगह पर दूसरा संख्या हो सकता है, रूट दो हो सकता है, रूट तीन हो सकता है, रूट सात हो सकता है, लेकिन पूछेगा जरूर। प्रति वर्ष यह प्रश्न पूछा जाता है और यह प्रश्न यदि आप बनाने सीख जाते हैं तो आपका पाँच अंक बोर्ड एग्जाम में निश्चित, मैंने यानी फिक्स हो गया पाँच अंक आपका। तो इसलिए इस वीडियो को आप अच्छी तरह से देखेंगे, पूरा देखेंगे। यह प्रश्न थोड़ा सा लॉन्ग होगा, इसलिए आप पूरा वीडियो को देखेंगे। एक बार में यदि समझ नहीं आता है तो दो बार देखेंगे, लेकिन ध्यान से देखेंगे। देखिए अब इस प्रश्न को हल कैसे करेंगे। यहाँ प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच, रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। क्लियर? अब देखिए यहाँ पर करना क्या है, हमें इसका विपरीत मानना है। हम लोग जानते हैं रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन हम इसका उल्टा मानेंगे। हम क्या करेंगे, इसका उल्टा मानेंगे। क्या मानेंगे, लिखेंगे माना कि, माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। यह ध्यान रखना है आपको, यहाँ पे उल्टा मानना है। हम लोग जानते हैं रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन हम लोग इसका उल्टा मानेंगे, विपरीत। क्लियर? अब परिमेय संख्या कहते किसे हैं, हमें यह जानना है। पता है परिमेय संख्या किसे कहते हैं? जिस संख्या को p बाय क्यू के रूप में लिखा जा सकता है उसे परिमेय संख्या कहते हैं। तो रूट पाँच, रूट पाँच जो है, यह मान लेते हैं कि रूट पाँच पी बाय क्यू परिमेय संख्या के बराबर है, नहीं पी बाय क्यू के बराबर। अब आपके प्रश्न, आपके मन में प्रश्न उठेगा, सर पी और क्यू क्या है? पी एक धनात्मक, यह पूर्णांक है, पी भी पूर्णांक है और क्यू भी पूर्णांक है। तो यहाँ पर इसको मान लेंगे समीकरण एक। यहाँ पर लिखना पड़ेगा, क्योंकि पी और क्यू तो हम अपने मन से लिए हैं, यहाँ पर लिखना पड़ेगा जहां पी और क्यू पूर्णांक है।
तथा Q not equal zero. इसका मतलब ये हुआ Q का वैल्यू ज़ीरो नहीं होना चाहिए। क्लियर? ये पी क्यू मान लिए। अब इस प्रश्न को हम हल कैसे करेंगे? समीकरण एक बन गया, ये इसको मान लिए समीकरण एक है, रूट पाँच बराबर पी बाई क्यू। इसमें क्या करना है, रूट पाँच बराबर पी बटे क्यू है, तो इसको दोनों तरफ वर्ग कर देंगे। किसी भी समीकरण में हम दोनों साइड वर्ग अपने मर्जी से कर सकते हैं। अब आप कहेंगे सर वर्ग क्यों किए? वर्ग हम इसलिए किए इस रूट को हटाने के लिए। किसको हटाने के लिए? इस रूट को हटाने के लिए। आप जानते हैं यदि रूट पर स्क्वायर किया जाता तो रूट खत्म हो जाता। अब आप देखिए यहाँ पे रूट जैसे ही हम स्क्वायर किए तो रूट हट गया, ये हो गया पाँच बराबर। अब यहाँ पर तो रूट है नहीं, इसलिए इस पर यहाँ पर क्या हो जाएगा, P पर भी स्क्वायर हो जाएगा और Q पर भी स्क्वायर हो जाएगा, दोनों पे हो गया। अब यहाँ पर देखिए पाँच के नीचे कुछ नहीं है तो एक है। क्लियर? समझते जाइए, ध्यान यहाँ देंगे। अब यहाँ पर देखिए कोना कोनी गुना करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, पाँच को क्यू स्क्वायर से गुना करेंगे तो हो जाएगा पाँच गुना क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे पाँच। देखिए यहाँ ध्यान से, यहाँ इस दोनों में गुना का संबंध है, इसलिए पाँच बराबर की दूसरी साइड जाएगा तो भागा का संबंध हो जाएगा, भाग का मतलब होता है बटे। यह हो गया समीकरण दो। क्लियर? अब आगे देखिए समीकरण दो को आप ध्यान से देखिए तो पी स्क्वायर में पाँच से भाग लग रहा है, बटक मतलब क्या हुआ भाग, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा जो यहाँ हो रहा है, जो हमें दिखाई दे रहा है उसी बात को हम यहाँ लिखेंगे। लिखेंगे समीकरण दो में पी स्क्वायर पाँच से विभाजित हो रहा है, हो रहा है, इसलिए P भी, इसलिए P भी पाँच से विभाजित होगा।
क्लियर हो गया? पी स्क्वायर है, इसका मतलब हुआ पी गुना पी। इसमें जब पाँच से भाग लग रहा था अकेला, ऐसे भी लिख सकते हैं पी बटा पाँच, नहीं लिख सकते हैं। पी में भी इस दोनों पी में भाग लग रहा है तो पी में इसमें भी भाग लग रहा है, इसमें भाग लग रहा है, इसलिए हम यहाँ पे लिखे हैं पी भी पाँच से विभाजित होगा। अब लिखेंगे पुनः। पुनः मतलब होता है दोबारा, दोबारा से, क्योंकि पहले मैं मान चुका हूँ, दोबारा मानेंगे। माना कि पी बराबर, अब आप कहेंगे सर पी कहाँ से आ गया? आप समीकरण दो को देखिए, यहाँ जो पी है इसी पी को मानेंगे, पी बराबर पाँच एम। क्या मानेंगे? पाँच एम। यहाँ भी फिर से दोबारा देखिए, यहाँ पी है इसीलिए पी बराबर माने हैं। अब पाँच कहाँ से आ गया? यहाँ यदि पाँच है तो यही पाँच मानेंगे, यहाँ यदि दो रहेगा तो दो एम मानेंगे, यदि यहाँ तीन रहेगा तो तीन एम मानेंगे, यहाँ सात रहेगा तो सात एम मानेंगे। क्लियर? अब P बराबर पाँच एम हो गया तो यही P का मान इस समीकरण दो में P के जगह पर पाँच एम रख देंगे। क्लियर हो गया? अब यहाँ लिख लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते, लिख देते हैं P का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर। अब समीकरण दो क्या है? आप ऊपर देखिए समीकरण दो क्या है, क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटा पाँच, यही ना समीकरण दो था। अब P के जगह पर ये पाँच एम रखना है ना, तो क्यू स्क्वायर बराबर हो गया पाँच एम का होल स्क्वायर बटे पाँच। यहाँ देखिए ध्यान, पाँच एम का होल स्क्वायर लिखें क्योंकि P का मान पाँच एम न माने हैं, इसीलिए यहाँ पर हो गया पाँच एम का होल स्क्वायर। क्लियर? यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत है? अब इधर उल्टाते हैं, अब यहाँ समझिए क्यू स्क्वायर बराबर है पाँच एम स्क्वायर बटा पाँच, ये ना है। तो यहाँ पर लिखेंगे क्यू स्क्वायर बराबर पाँच का स्क्वायर, यह संख्या है तो पच्चीस हो जाएगा, एम का स्क्वायर एम स्क्वायर रह जाएगा, अब नीचे में पाँच है ही, इस पाँच से पच्चीस को यदि कटाएंगे तब पाँच बार में कटेगा, कटेगा कि नहीं कटेगा? तो यहाँ हो गया क्यू स्क्वायर बराबर पाँच एम स्क्वायर। अब इसको क्या करेंगे, पाँच एम स्क्वायर को इधर लिखेंगे और क्यू स्क्वायर को इधर लिखेंगे, ठीक। अब यदि हम यहाँ पर फिर से एम स्क्वायर बराबर लिखें तो देखिए पाँच और एम स्क्वायर में गुना का संबंध है तो पाँच इधर आएगा तो भाग का संबंध हो जाएगा, ना। ये हो गया समीकरण तीन। देखिए समीकरण दो में भी इसी तरह का था, लेकिन वहाँ पर पी स्क्वायर था, यहाँ क्यू स्क्वायर है। क्लियर? सेम उसी प्रकार लिखेंगे जैसे समीकरण दो के नीचे लिखे थे, ठीक उसी प्रकार लिखेंगे। यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन में, समीकरण तीन में क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित विभाजित हो रहा है, हो रहा है, इसलिए पी क्यू भी, क्यू भी पाँच से विभाजित होगा, है ना। क्यू भी पाँच से विभाजित होगा, लिख दिए। उसके बाद लिखेंगे समीकरण दो और तीन से, समीकरण देखिए यहाँ पर समीकरण दो दिख रहा है, यहाँ पर पी स्क्वायर में पाँच से भाग लग रहा है। यहाँ देखिए समीकरण तीन में, समीकरण तीन में क्यू स्क्वायर में पाँच से लग रहा, भाग लग रहा है। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण दो और तीन से स्पष्ट है कि पाँच पी और क्यू का उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ है, इसलिए हमारा मानना गलत। अतः रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। एक बात ध्यान रखिएगा, ये आपको पूरा लिखना पड़ेगा तभी आपको पूरा अंक मिलेगा, ठीक है। अब इसको एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे। करेंगे क्या, यह जो सवाल है ये पूरा सवाल को आप नोट कर लेंगे। नोट करने के बाद जहाँ यहाँ पाँच है यहाँ पर आप दो रख कर हल करेंगे, तीन रख कर हल करेंगे, सेम इसी प्रकार से हो जाएगा। बस यहाँ पे आपको और ध्यान रखना है, जहाँ पर पाँच एम लिखा हुआ है आप यदि यहाँ दो रखेंगे तो दो एम मानना है, यदि तीन रखेंगे तो तीन एम मानना है, यदि सात रखेंगे तो सात एम मानना है, ठीक है। अब इसको आप पूरा नोट कर लीजिए, इसी तरह से आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। हमें उम्मीद है आपको यह प्रश्न समझ में आया होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर कर बताइए, और इस चैप्टर से कौन-कौन प्रश्न आपसे नहीं बन रहा है आप हमें ज़रूर बताएं कि यह प्रश्न हमें हमसे हल नहीं हो रहा है, तो उसका मैं वीडियो दोबारा से बना दूंगा। हमें उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दी कर लीजिए, लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।